नमस्कार, नमो नारायण, श्री हरि नारायण विष्णु की जय जयकार हो। और आज का मेरा टॉपिक है कि ऐसा क्या तरीका है श्री हरि नारायण विष्णु का जिससे आपके ग्रह भी सही हो जाएंगे और सभी दिशाओं से आपको सुख समृद्धि भी मिलेगी। देखिए, जब भी हम पैदा होते हैं तो ग्रहों की जैसी स्थिति होती है, जैसे आपके ग्रह आपकी कुंडली में बैठे होते हैं, उसी हिसाब से हमारी जिंदगी का निर्धारण होता है। यानी अगर अच्छे ग्रह बैठे हुए हमें मिल गए तो हम अच्छे घर में पैदा होते हैं, तरक्की करते चले जाते हैं, हम गरीबी नहीं देखते हैं। लेकिन अगर हमारे ग्रह खराब होते हैं तो हमें बहुत संघर्षों का सामना करना पड़ता है। और जो ये संघर्ष और तरक्की मिलती है वो मिलती है हमारे पिछले जन्म के कर्मों के द्वारा। सो कर्म दो प्रकार के होते हैं, एक जो हमने पहले अर्जित कर दिया और दूसरा जो अब हम अर्जित कर रहे हैं, जो हम बना रहे हैं, जो हमारा एक्शन है करंट का। सो पहले के जो कर्म होते हैं उसके हिसाब से हमें ग्रह मिलते हैं और हम उसी हिसाब से कभी राजा बनते हैं तो कभी हम अपराधी बन जाते हैं, कभी दारू पीते हैं, कभी कोई प्रकार की हिंसा करते हैं। लेकिन जो लोग अभी कर्म कर रहे हैं उनके ये कर्म करंट के कर्म है और आगे जुड़ते चले जाते हैं। तो ग्रहों का बहुत प्रभाव पड़ता है। आप देखेंगे हर कोई आज ग्रहों को देख के ही काम कर रहा है, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, फिल्म के एक्टर अभिनेता हो या कोई भी आम इंसान हो। तो कुंडली में ग्रहों का बहुत महत्व होता है और कालचक्र की इस गणना में कभी भी भगवान जो हैं ग्रहों से बच नहीं पाए हैं, चाहे किसी को भी आप उठा के देख लीजिए। और भगवान कभी भी इसके बीच में हस्तक्षेप करते भी नहीं। क्या भगवान से बड़े हैं ग्रह? अगर ये सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाए तो मैं कलयुग के हिसाब से बात करता हूं तो बोलूंगा यस, लेकिन अगर इसकी पूरी कंक्लूजन में पहुंचूंगा तो बोलूंगा बिल्कुल नहीं, परमात्मा सर्वोच्च है। लेकिन एक बात यहां पे कहना चाहूंगा कि कर्मों को प्रधानता हमेशा दी गई है। जब आप कर्म करते हैं तो आपको god मिलता है। यानी कहने का मतलब यह है कि जो आपके बच्चे हैं, जो पढ़ रहे हैं, जो अब शिक्षा प्राप्त करके आगे बढ़ेंगे, वो लक है, वो परमात्मा है। और जो उस स्कूल में पढ़ा रहा, जो हेडमास्टर है, जो टीचर है, वो ग्रह है, वो आपको पढ़ा रहे हैं। तो बात समझिए कि कर्मों की प्रधान नगरी में ग्रहों का बहुत महत्व है। तो ऐसा क्या तरीका है जिससे हम इन ग्रहों को अपने अनुकूल कर लें और इनका आशीर्वाद प्राप्त करें? अब ग्रह 9 प्रकार के होते हैं, जिसमें 7 ग्रह जो हैं वो मुख्य हैं और 2 ग्रह छाया ग्रह हैं। पर यहां मैं बात कर रहा हूं 9 ग्रहों की। तो नारायण भगवान का एक ऐसा फार्मूला, एक ऐसा सीक्रेट है जिससे आप इन ग्रहों को अनुकूल कर सकते हैं। और मैं जब बोलूंगा तो आपने चीजें सुनी भी हैं लेकिन तरीका नहीं सुना है। तो क्या है तरीका? तो तरीका यह है कि Vishnu Sahasranamam, सहस्त्र मतलब हजार, हजार नाम की मैं बात कर रहा हूं। तो विष्णु के 1000 नामों का आपको जाप करना है। कैसे करना है, क्या है फॉर्मूला इसका? तो फॉर्मूला ये है कि सबसे पहले आपको नाम का जाप करना है विष्णु के सहस्त्र नामों का।
आपने विष्णु के सहस्त्र नाम उठाए और 9 बार पढ़ा, यानी एक बार कंप्लीट किया, फिर 2 बार किया, फिर 3 बार किया और 9 बार कर लिया। तो ये जो आपका तरीका हुआ सिर्फ ये एक बार का हुआ, 9 बार करने पे हुआ एक बार। अब जैसे ये तरीका आप कर देंगे, 9 बार पढ़ देंगे, उसके तुरंत बाद आपको नारायण कवच पढ़ना है। तो इस तरीके से आपकी एक बार पूजा संपन्न हुई। अब फिर आपको 9 बार पढ़ना है, फिर 9 बार कंप्लीट होने के बाद नारायण कवच पढ़ना है। तो ऐसा करके आपको 12 बार करना है, 12 बार। तो टोटल आपके 108 बार sadhna हो जाएगी और 12 बार आपका नारायण कवच हो जाएगा। ठीक है, 12 ही राशियां होती हैं, तो राशियों को आपने सेव कर लिया। किसकी कोई भी राशि हो तो फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि 12 बार आपने जप लिया और 108 बार जप लिया। तो आप देखते हैं हर कोई यही बोलता है कि ये मंत्र करो 108 बार करो, वो मंत्र करो 108 बार करो। मनकों में भी 108 की माला होती है और हर बार यही इंसान बोलता है कि 108 बार जपिए। तो क्यों ना इसी तरीके को अपनाएं, इसी मेथड को अपनाएं, हम क्यों संकोच करें, है ना। तो ये सबसे बड़ा फार्मूला होता है, बेस्ट रेमेडी है। और मैं तो यही बोलता है कि जो इंसान अगर इस रेमेडी को नहीं कर पाते हैं तो कम से कम विष्णु भगवान के सहस्त्र नामों में से एक माला, यानी एक बार तो सहस्त्र नाम यानी 1000 नामों को जरूर जपें। अब हर भगवान के अलग अलग रूप होते हैं, कहीं पर वो बटुक हैं तो कहीं पर वो रौद्र रूप में है, कहीं पर वो विष्णु है तो कहीं पर वो नरसिंह है। तो कोई तो भगवान का जो सौम्य स्वरूप होगा वो तो आपकी आवाज सुन लेगा ना। तो जो सौम्य स्वरूप होगा उन 1000 में से उसके पास आपकी बात पहुंच गई तो आपकी काम बन गए। तो ग्रहों का यही सीक्रेट है, यही फार्मूला है। इस तरीके से अगर आप करते हैं तो आपका काम बन जाता है। देखिए बहुत से ऐसे लोग होंगे जो अपनी नौकरी करते हैं, उनके पास समय नहीं है, जो लोग बिजनेस करते हैं या कुछ लोग छोटे मोटे अपनी दुकान से अपना खर्चा चला रहे हैं तो उनके पास समय नहीं है। तो यहाँ पर एक बहुत अच्छी चीज है कि इस विधि विधान में ऐसा कोई भी तरीका नहीं है कि आप सुबह करें, दोपहर में करें, शाम पे करें। मैंने पहले भी कहा है कि तंत्र क्रियाएं जो होती हैं उनमें एक तरीका होता है कि आप ऐसे करें, वैसे करें, इसमें sadhna करें, उच्चारण करें, न्यास करें, विधि विधान करें। लेकिन जब आप पूजा भक्ति की करते हैं, भक्ताई की नहीं, भक्ति की करते हैं, तो फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे करें। तो जब भी आपको समय मिले, दिन में, रात में, दोपहर में, शाम को सोते समय, तो आप एक बार जरूर विष्णु भगवान के 1000 नामों का स्मरण करिए और आप देखेंगे आपके सारे ग्रह इनके अनुकूल हो जाते हैं। क्योंकि पालनकर्ता जो होता है जगत में वो सबसे बड़ा होता है। जिसने सृष्टि बनाई, जिसने संहार किया, वो इतना मैटर नहीं करता। जो आपको पाल रहा है, जो पालता है, पोसता है, उसका नाम हमेशा लटा जाता है। जैसे श्री कृष्ण को देखा, पुत्र वो किसी के थे लेकिन पाला किसी ने, लेकिन आज भी उन्हें पालन करता जो उनकी माँ है उनका नाम हमेशा स्मरण किया जाएगा। तो पालन करता हमेशा बड़ा होता है। थपाड़े तो आपको कोई भी मार देगा, लेकिन जो आपको रोटी दे दे वही बड़ा है। तो आप पालन कर्ता का नाम लीजिए नारायण का नाम लीजिए, vishnu bhagwan का नाम लीजिए, उनके 1000 नामों का आप जाप करिए और देखिए ग्रह व्रह तो कुछ भी नहीं है। आपकी दशा, अंतरदशा, सूक्ष्म दशा, प्रत्यांतर दशा, साढ़े साती, राहु, कैसा भी दोष हो कोई फर्क नहीं पड़ता, सब यूं चुटकी में ऐसे निकल जाएंगे। तो आज से और अभी से, क्योंकि आज बृहस्पतिवार है, श्री हरि नारायण विष्णु का दिन होता है ये। बृहस्पतिवार को जुपिटर जो गुरु होते हैं उनकी भी sadhna की जाती है। अपने गुरु का नाम लेके, जो आपके गुरु नहीं है तो उनका नाम लेके कि मैं दत्तात्रेय भगवान जो विश्व के गुरु हैं उनका नाम लेके आज से ये मंत्र स्टार्ट करता हूं, इस sadhna स्टार्ट करता हूं। कोई sadhna नहीं है, तरीका है, ये रेमेडी है आपके ग्रहों की। तो करियर आप देखेंगे, आपको ग्रहों का सानिध्य प्राप्त होगा, नारायण भगवान की आप पे कृपा बरसने लगेगी। इसी के साथ अपने आज के इस वीडियो के टॉपिक को मैं विराम देता हूं और आप सभी लोग खुश रहें, प्रसन्न रहें, भगवान विष्णु आपका पालन करें, जगत का पालन करें। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।